दोस्तों, पिछले कल Argentina की तरफ से भारत के लिए एक काफी बुरी खबर निकलकर सामने आई है। सालों के नेगोशिएशन के बाद एक बड़ा यू टर्न लेते हुए Argentina ने भारत के हाथों से कई मिलियन डॉलर्स का एक काफी बड़ा टेंडर छीन लिया है। लेकिन यकीन मानिए, ये शुरुआत में तो भारत के लिए एक झटका हो सकता है, लेकिन आगे चलकर Argentina की ये बेवकूफ़ी उसको ही डबल नुकसान देने वाली है। दरअसल हुआ क्या है कि Argentina भारत से tejas fighter jet की प्रीक्योरमेंट को लेकर पिछले काफी समय से बातचीत कर रहा था। इस साल जुलाई के महीने में जब Argentina के डिफेंस मिनिस्टर जोस्टियाना भारत की चार दिन की विजिट पर आए थे, तब उन्होंने भारत के साथ tejas fighter jet की फाइनल नेगोशिएशन स्टार्ट करने से पहले तेजस में लगे British made seat ejection system को रिप्लेस करके किसी और कंपनी के सीट इजेक्शन सिस्टम को लगाने की डिमांड तक की थी, क्योंकि ब्रिटेन और Argentina दोनों आपस में एक दूसरे के कट्टर दुश्मन हैं और दोनों के बीच फॉकलैंड आइलैंड को लेकर विवाद चल रहा है और फॉकलैंड आइलैंड पर ब्रिटेन की सेना से मुकाबला करने के लिए Argentina tejas fighter jet को खरीदना चाहता था। इसलिए ब्रिटेन कभी भी उन tejas fighter jet को Argentina को एक्सपोर्ट करने की परमिशन भारत को नहीं देता जिसमें ब्रिटेन के कंपोनेंट्स लगे हो। अब भारत के लिए Argentina कोई इतना बड़ा इंपॉर्टेंट देश तो नहीं है जिसके लिए भारत ब्रिटेन के साथ अपनी सालों पुरानी डील तोड़ दे, लेकिन फिर भी उस वक्त भारत ने Argentina के लिए ब्रिटेन तक की परवाह नहीं की थी और Argentina के लिए स्पेशल रिक्वेस्ट पर भारत ब्रिटेन के सीट इजेक्शन सिस्टम को रशियन सीट इजेक्शन सिस्टम से रिप्लेस करने के लिए भी तैयार हो गया था। इतना ही नहीं, इस ऑर्डर को पक्का करने के लिए भारत Argentina को डिलीवर किए जाने वाले तेजस के लिए सॉफ्ट लोन, फ्री में तेजस की अलग से असेंबली लाइन और सर्विस और मेंटेनेंस यूनिट तक लगाने के लिए तैयार था। अब जितना सब कुछ भारत Argentina को ऑफर कर रहा था, उतना आज तक भारत ने किसी भी और देश को ऑफर नहीं किया है। इसलिए भारत तो यही चाहेगा कि Argentina भारत के अलावा किसी और देश को ये ऑर्डर ना दे और शुरुआत में लग भी यही रहा था कि ये ऑर्डर भारत को ही मिलेगा, लेकिन पिछले कल tejas deal फाइनल होने से पहले Argentina ने भारत के साथ धोखा करते हुए tejas fighter jet को छोड़कर अमेरिका के फाइटर जेट को खरीदने जा रहा है और Argentina ने अमेरिका के साथ मिलकर एक थर्ड पार्टी डॉक्यूमेंट भी साइन कर लिया है, जिसके बाद अमेरिका ने भी Argentina को फाइटर जेट की प्रीक्योरमेंट को लेकर सारी परमिशन दे दी है, जिससे रिलेटेड आर्टिकल आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, जिसके अकॉर्डिंग F sixteen fighter jet के ट्रांसफर से रिलेटेड जितने भी अप्रूवल चाहिए होते हैं वो सभी अप्रूवल्स अमेरिका ने अपनी कांग्रेस में एक ड्राफ्ट पास करके Argentina को दे दिए हैं। रिपोर्ट्स की माने तो Argentina ने इस डील में भारत के तेजस को छोड़कर अमेरिका के F sixteen को इसलिए सेलेक्ट किया है क्योंकि तीन सौ अड़तीस मिलियन डॉलर के इस टेंडर में जहां एक तरफ भारत Argentina को 16 तेजस एयरक्राफ्ट देने वाला था, तो वहीं दूसरी तरफ सेम अमाउंट के टेंडर में अमेरिका से उसे 38 F sixteen fighter jet मिल रहे हैं। यानी कि f sixteen की हर एक यूनिट के लिए Argentina को अमेरिका को सिर्फ 10 मिलियन डॉलर्स चुकाने पड़ रहे हैं। लेकिन हैरानी की बात तो ये है कि अमेरिका तो छोड़ो, दुनिया में किसी भी देश के एयरक्राफ्ट की वैल्यू 10 मिलियन डॉलर्स नहीं है। अमेरिका के एक f sixteen की एक्चुअल कॉस्ट तिरसठ मिलियन डॉलर्स है। इस लिहाज से देखें तो 38 एयरक्राफ्ट की टोटल वैल्यू 2 बिलियन डॉलर्स के भी ऊपर है। फिर अमेरिका ने 338 मिलियन डॉलर्स में 38 F sixteen aircraft Argentina को कैसे दे दिए? तो इसका जवाब है कि ये सभी एयरक्राफ्ट अमेरिका डायरेक्टली Argentina को मैन्युफैक्चर करके एक्सपोर्ट नहीं कर रहा, बल्कि इन एयरक्राफ्ट्स को अमेरिका डेनमार्क से ट्रांसफर करवा रहा है, जो कि दशकों पहले डेनमार्क ने अमेरिका से खरीदे थे और आज की डेट में इन्हें डेनमार्क की एयरफोर्स से रिटायर कर दिया गया है। यानी कि इनके इतने सस्ते होने के पीछे की वजह यह है कि ये सभी एयरक्राफ्ट आउटडेटेड है। इनमें से 6 एयरक्राफ्ट ब्लॉक 10 वेरिएंट के f sixteen हैं और बाकी बचे सभी एयरक्राफ्ट ब्लॉक 15 के एयरक्राफ्ट हैं, जिनकी मैन्युफैक्चरिंग ऑफिशियली अमेरिका में बंद भी हो चुकी है। इन शॉर्ट अगर देखा जाए तो Argentina को मिलने वाले f sixteen की फाइटिंग कैपेबिलिटी काफी लिमिटेड रहने वाली है। Argentina इतना बड़ा बेवकूफ है कि उसने जिस ब्रिटेन से लड़ने के लिए फाइटर जेट का टेंडर निकाला था, उस ब्रिटेन के सामने इन फाइटर जेट्स की फायर पावर इतनी भी नहीं है कि जिससे Argentina ब्रिटेन से शायद खुद को डिफेंड भी कर पाए। Argentina के लिए तेजस काफी अच्छा ऑप्शन था। जो एयरक्राफ्ट Argentina खरीद रहा है वो एयरक्राफ्ट्स कभी भी भारत के तेजस की पावर को मैच नहीं कर पाएंगे। लेकिन हम 10 मिलियन डॉलर्स में Argentina को तो अपने तेजस देकर अपना नुकसान नहीं कर सकते, इसलिए हमारे लिए भी Argentina को उसके हाल पर छोड़ देना ही सही है। Argentina ने क्वांटिटी के चक्कर में क्वालिटी को इग्नोर करके खुद के ही पैरों पर कुल्हाड़ी मार ली है। हालांकि इस डील के बारे में एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी मार्केट में ये भी घूम रही है कि ये डील अमेरिका और ब्रिटेन की एक साजिश है। ब्रिटेन ने ही अमेरिका से Argentina के ऊपर सेकंड हैंड ओवररेटेड और रिटायर f sixteen को खरीदने का प्रेशर डलवाया है ताकि Argentina के पास कोई भी एडवांस एयरक्राफ्ट ना आ सके और Argentina कभी भी ब्रिटेन के लिए थ्रेट ना बने, क्योंकि अमेरिका और ब्रिटेन आपस में एक दूसरे के अलाइड कंट्रीज है। वो एक दूसरे के खिलाफ कभी भी एक दूसरे के दुश्मन देशों को हथियार इतनी आसानी से सप्लाई नहीं करेंगे। अमेरिका के प्रेशर में आकर Argentina दोनों के जाल में फंस गया है। खैर, आप सभी लोगों को क्या लगता है, क्या इस डील के कैंसिल होने से भारत को सचमुच में नुकसान हुआ है या फिर Argentina ने अपनी बेवकूफ़ी का सबूत पूरी दुनिया को दे दिया है? कमेंट करके जरूर बताना और जाने से पहले Asv Knowledge channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।